यहां से बता रहा है नाक द्वारा 55 किलोमेटर जैपुर वाय आजवेर 408 किलोमेटर सेयुलियो की बाड़ी रेल्वे स्केशन माउंट अब 180 किलोमेटर तो अभी हमको नाक द्वारा की तरफ से जाना है इस चेतक शरकर आप देखेंगे के साइन बोर्स बता रहे हैं जोदपूर 265 किलोमेटर रनक पूर 90 किलोमेटर फात्यपूर 1.5 और नाक द्वारा 48 किलोमेटर तो दोस्तों अभी हम उद्वार निकल रहे हैं और आप देखेंगे कितना सुंदर नजा रहा है इस समय आप देखोगे कितना मौ आप संभी अच्छा है और पहाड या पूरा ग्रीनरि और ये बादियां कितना सुंदर है उद्वाद्वूर का व्यूव ऊद्वाद्वर पूरा पहाड़ीं से लिए और इस्मद्वाद एसरी वजह से उद्वर में इतनी सारी लेक्स हैं जो कि पानी से हमें से हमें सब भ इस पर लिका हुआ है एक टरनल की उपड़ लगा हुआ है इस टरनल की लेंद्ध इस टरनल की लेंद्ध इस अभी पहाड़ों को ट्रॉस कर दिया है इस अभुदेपुर से पहाड़ों से क्रॉस करके तो अभा निकला है पट इस व्यूद इस अमेजिंग ड्राव भी अमेजिग यहां की रस्ता भी अच्छा है आप इस आप ड्राव यहां की न्याच्छा यहां की ओंपेश अधार इस बावज हाड़ों केंध वाद्ध थालव अच्छा है।ब इस दो किस अर्थान अधा कर दियाद। आपे खब मेर चिर की करें कोलेमें लुटाति कि अजज जांड़ा कि अजजए बत म्लाइट इजजए कि अजजए झाल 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 झाल